तुला रासी वालों का आजी का रासी फल यनी की 12 नवंबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 12 नवंबर 2020 के पंचांग के बारे में आजी तिथी है दुआदसी नक्षत्र है हस्त पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है गुरू वार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजी के 41 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 28 मिनट में रितू है हे मन्त आजी का दिन काल है 10 घंटे 46 मिनट 55 सेकेंड का महिना है कार्तिक आजी के दिन सुभ शमय सुरू होता है 11 बजिके 40 मिनट एम से 12 बजिके 20 मिनट पीएम तक असुभ शमय सुरू होता है 12 बजिके 36 मिनट पीएम से 13 बजिके 29 मिनट पीएम तक राहुकाल शमय होता है 13 बजिके 16 मिनट पीएम से 12 बजिके 46 मिनट पीएम तक दिसासूल है दकछिन दिसाकी ओर तो ये था आजी का पंचांग इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दे इस वीडियो के अंत में आजिके दिन का अनोखा टोट का भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक है तो आप उसे भी देखे सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके घर पड़िबार के बारे में दोस्तो घर पड़िबार के दृष्टी कोन से आपका समय सामान ने रहेगा न जयादा बिहतर न जयादा खराब दोस्तो आने वाले समय के दोरान अगर आप अपने घर पड़ी बार में कोई पड़ी वर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो इस काम के दृष्टी कौन से आपका समय आपका शाथ अबश्य देगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका समय आपका शाथ नहीं देगा आने वाले समय के दोरान किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका नोक जोक होगा, आपका बहस होगा लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आने वाले समय के दोरान आपके प्रेम समबंध में कहीं कोई पड़े सानी, कहीं कोई समस्या नहीं हो तो अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से नोक जोक करने से आपको बचना होगा वैसे अगर आपके कामकाज की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका समय सामानने रहेगा दोस्तों आने वाले समय से पहले अगर आपके कामकाज में आपका कोई महत्पुर्ण काम अधूरा था, पूरा नहीं हुआ था, तो अपने अधूरे काम को आपको पूरा करना होगा वैसे अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कौन से आपका समय सामाने से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आने वाले समय के दौरान अपने दामपत्य जीवन को आपको मजबूत बनाना होगा तो इसके बाद बाद करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले समय के दोरान अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आप मांस और मदीरा का सिबन बिलकुल भी न करें अगर आप ऐसा करते हैं इन चीजों को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा दोस्तों आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है लाल और मैरून आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है वन यनी की एक तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद